हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, cryptocurrency मार्केट के अंदर या आप कह लीजिए इंसानों के अंदर ये फितरत होती है, जब मार्केट ऊपर चली जाती है तो हम वेट करते हैं कि भैया नीचे आए और हम एंट्री लें, और जब नीचे आती है तो वेट करते हैं भैया और नीचे आए और हम एंट्री लें। ना वो ऊपर ले पाते ना वो नीचे ले पाते और घूम फिर के झूलते रहते हैं बस अपने ख्वाबों में, ख्यालों में। और जो एक्शन लेने वाले होते हैं ना, वो उन्होंने ना तीस हज़ार डॉलर देखा होगा और ना ही पंद्रह हज़ार डॉलर देखा होगा। उन्होंने पंद्रह हज़ार डॉलर पे भी एंट्री बनाई होगी और कई लोग, कई लोग जो सत्तर हज़ार डॉलर देख के तीस हज़ार डॉलर पे जब आया होगा, एंट्री बनाई होगी, तो वो भी आज की डेट में एट पार पे होंगे। इसलिए आज हमने एक ट्वीट किया कि पाँच साल पहले अगर bitcoin का प्राइस लगभग पैंसठ सौ डॉलर के आसपास था, Ethereum चार सौ डॉलर के आसपास था, उसके बाद हमने कहाँ तक देखा, दस गुना देखा, सत्तर हज़ार डॉलर देखा अब bitcoin का प्राइस, और Ethereum लगभग हमने साढ़े चार हज़ार डॉलर देखा। तो कहने का मतलब ये है, अगर आप होल्ड कर सकते हो, लंबा समय दे सकते हो, तो एक अच्छी बात है। लेकिन यहाँ पर बहुत सारे लोगों ने अभी भी अपॉर्चुनिटी मिस कर दी है और शायद यहाँ पर आपको bitcoin मौका दे सकता है। अब bitcoin मौका देने का मतलब क्या है, सबसे पहले ये समझिए। मैं इस चीज़ को सबसे पहले क्लियर कर दूं कि ऐसा नहीं है कि bitcoin पंद्रह हज़ार डॉलर पे आ जाएगा। bitcoin मौका देने का मतलब क्या है कि आपको याद होगा महीने भर पहले हम बोल रहे थे कि सत्ताईस हज़ार पाँच सौ जो है इसका टारगेट है, और उस, उसके अगर आपको नीचे पच्चीस हज़ार डॉलर पे आए, तेईस हज़ार डॉलर पे आए, एंट्री बनाए, और उसने इसको ब्रेकआउट किया। हमारे टारगेट इकतीस हज़ार पाँच सौ का था, चलो कोई बात नहीं, इकतीस हज़ार डॉलर तक गया और वहाँ से अभी तीस हज़ार डॉलर के नीचे लगभग उनतीस हज़ार पाँच सौ चार सौ डॉलर पे चल रहा है। देखो, टेक्निकल एनालिसिस के अंदर सबसे बड़ी बात क्या होती है कि चीज़ें चेंज होती रहती हैं और उसके हिसाब से आपको अपनी स्ट्रेटजी चेंज करनी पड़ती है। एक टाइम पे हम तेईस हज़ार डॉलर पे, बीस हज़ार डॉलर पे सपोर्ट ढूंढ रहे थे और इस टाइम पे हमारी जो सपोर्ट आ रही है उस पे आपको नज़र बना के रखनी है और वहाँ आपको मिल सकता है एंट्री का मौका। अगर शॉर्ट टर्म में देख रहे हो, एंट्री का मौका मिले तो मिस मत कीजिएगा। शायद यहाँ पर आपको एक अच्छा प्रॉफिट हो सकता है या शायद ये अपॉर्चुनिटी के लिए फिर काफ़ी लंबा समय वेट करना पड़ सकता है, क्योंकि क्वार्टर टू की बात करते हैं, जैसा कि हमने पहले कई बार आपको बताया है कि क्वार्टर टू अप्रैल मई जून एक अच्छा जो है क्वार्टर होता है और अगर आप उसकी कैलकुलेशन लेते हैं तो अभी तक कुछ खास परफॉर्म नहीं किया है और डबल से ट्रिपल डिजिट में रिटर्न देता है bitcoin का प्राइस। तो हमें उम्मीद है पैंतीस से चालीस हज़ार डॉलर ये इस क्वार्टर में दिख सकता है, लेकिन अगर अच्छे रेट पे मिल जाए, थोड़ा और नीचे मिल जाए तो क्या हर्ज है। तो एंट्री बनाने की जल्दबाजी नहीं करनी है। अगर आपने शॉर्ट टर्म में एंट्री नहीं बनाई है तो भैया यहाँ पर हमें इन लेवल्स को देखना है जो अब मैं आपको बता रहा हूँ। आपको पहले से ही पता होगा कि एक रेजिस्टेंस था फिबोनाची की रेशियो और उसको जब उसने ब्रेकआउट किया या उसके ऊपर मेंटेन करने की कोशिश कर रहा, फिर हमने पंप देखा इकतीस हज़ार डॉलर bitcoin गया, जैसा भी आपको चार्ट में दिख रहा है। तो यहाँ पर सत्ताईस हज़ार पाँच सौ डॉलर पे अगर आए और ये आ सकता है सत्ताईस हज़ार पाँच सौ से अट्ठाईस हज़ार डॉलर की रेंज में, और हो सकता है यहाँ ये टेस्ट करे, और अगर टेस्ट करता है तो यहाँ एंट्री आपकी पहली बनती है और दूसरी एंट्री लगभग छब्बीस हज़ार पाँच सौ डॉलर, जहाँ पे पचास डेली मूविंग एवरेज की इसको सपोर्ट यहाँ मिल रही है। तो दो लेवल्स हैं, यहाँ तक आ सकता है और ये क्यों आ सकता है, कोई नेगेटिव न्यूज़ तो खास है नहीं। इसके लिए आपको देखना पड़ेगा कि bitcoin की डोमिनेंस यहाँ थोड़ी गिरती दिख रही है, इसका मतलब है ऑल्ट कॉइन्स यहाँ पर ग्रो कर रहे हैं और अभी थोड़ा-थोड़ा फ्लक्चुएशन हमें देखने को मिल गई है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है, अगर टेक्निकल नज़रिए से देखते हो तो वो आता है R S I, relative strength index. अगर उसकी बात करते हैं तो उसके लिए बेसिक सी चीज़ आप समझ लो कि सत्तर के आसपास होता है तो समझ लीजिएगा ओवर बॉट पोजीशन के अंदर है, और तीस के आसपास होता है तो समझ लीजिएगा ओवर सोल्ड के अंदर है, चालीस से नीचे होता है। तो इस टाइम पे ये उसके ऊपर चल रहा है या उसके आसपास चल रहा है, तो ये एक ओवरबोट पोजीशन के अंदर है। और यहाँ पर जैसा हमने एक रैली देखी है तीन चार हज़ार डॉलर की bitcoin के अंदर, तो यहाँ ईज आउट करना चाहिए। और ईज आउट करता है या जो है कई लोग, जैसे मैंने आपको कल की वीडियो बताया था, ऑन चेन डाटा निकल के आ रहा है, ऑफ जो है चेन भी यही निकल के आ रहा है कि जो वेल्स हैं वो अपना ऑफ लोड कर रही हैं bitcoin को या सेल कर रही हैं, तो हो सकता है ये यहाँ तक आए। और इस बार आता है तो अपॉर्चुनिटी को मिस मत करना। और ये दो लेवल्स हैं, इस पे आपको नज़र बना के यहाँ रखनी है। bitcoin यहाँ मौका दे तो आपको, अगर आपने एंट्री मिस कर दी है तो शायद लॉन्ग टर्म के लिए भी और शॉर्ट टर्म के लिए भी यहाँ पर एक अच्छी एंट्री आपकी हो सकती है। अगर आप पंद्रह हज़ार डॉलर का वेट कर रहे हो तो शायद गाड़ी छूट चुकी है उस चीज़ के लिए। दो इंपॉर्टेंट कॉइन जिसके अंदर फ्लक्चुएशन देखने को मिल रही है और हलचल भी देखने को मिल रही है, यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट कॉइन हैं, Shiba Inu और Doge coin की बात करते हैं। उनके अंदर एक रैली, और हमने तीन दिन पहले वीडियो बनाई थी कि इन इन लेवल पे लगभग हज़ार पे Shiba Inu मिले या एक हज़ार पचास ग्यारह सौ पे मिले तो आप एंट्री बना लीजिएगा। और अब हमें जो लगता है यहाँ पर ये अपने एक रेजिस्टेंस को टेस्ट कर रहा है, अगर इसके ऊपर जाता है तो ये चौदह सौ साढ़े चौदह सौ तक जा सकता है।
इस कॉइन पे नज़र बना के रखो। Doge coin का हमने ऑलरेडी आपको बोला था 0.08 डॉलर के आसपास मिले तो एंट्री बना लीजिएगा, 0.1 डॉलर तक जा सकता है। और हमें उम्मीद है एलॉन मस्क कुछ ना कुछ खेल कर सकते हैं, कोई ट्वीट आ सकते हैं। अगर आ सकते हैं तो लगभग 0.092 के आसपास चल रहा है, ये 0.1 डॉलर से लेके 0.15 डॉलर भी देखने को मिल सकता है। तो ये दो कॉइन पे भी आपको नज़र बना के रखनी है। लेकिन अगर आप एंट्री के लिए देख रहे हो तो इसके लिए एंट्री 0.085 के आसपास और 0.08 पे ही बनती है। Shiba Inu के अंदर देख रहे हो तो लगभग 1100 क्या एक, एक हज़ार अस्सी और ग्यारह सौ चालीस पचास चालीस के आसपास जो अभी रेट है इस पे भी आप बना सकते हो। लेकिन हो सकता है आपको होल्ड करने को मिले या होल्ड करना पड़े, थोड़ा टाइम वेट करना पड़े पंप के लिए। एक और इम्पॉर्टेंट न्यूज़ है इलॉन मस्क से लेके कि यहाँ पर हमें पता है इलॉन मस्क AI को लेके काफ़ी कुछ बात कर रहे हैं और अभी जो निकल के आ रहा है इलॉन मस्क की तरफ से वो एक जैसे चैट जीपीटी है ना, ऐसे ही एक जो है चीज़ बना रहे हैं जिसको हम कहते हैं लैंग्वेज मॉडल, और वो है ट्रस्ट जीपीटी। और उसके अंदर वो एक्सप्लोर करना चाहते हैं यूनिवर्स को और जो है उस पर विश्वास हो सके, क्योंकि उनका कहना है जो चैट जीपीटी या दूसरे हैं वो कुछ ना कुछ बायस्ड हैं किसी कई ओपिनियंस को लेके, और वो चाहते हैं कि लोग उस पर ट्रस्ट कर पाएँ, ट्रस्ट के साथ में हो चीज़ें, जो बात सच हो वो ही आपको वो बताए। और यहाँ पर AI को लेके जो चीज़ें चल रही है तो आने वाले टाइम के अंदर AI coins पे भी आप नज़र बना के रखिएगा। <clears throat> माफ़ कीजिएगा, पूरी उम्मीद है कि हमें यहाँ पर AI के कॉइन्स आपको एक अच्छा रिटर्न दे के जा सकते हैं। और AI coin की लिस्ट हमने अपने YouTube channel पे पहले ही डाल दी थी दो दिन पहले, तो उस कॉइन पे आप नज़र बना के रखिएगा। हमें पूरी उम्मीद है वो 20-25% का तो आपको रिटर्न कभी भी दे के जा सकते हैं और यहाँ से डबल का पोटेंशियल भी वो इस क्वार्टर के अंदर और लंबे समय के लिए रखते हो। उसमें से एक दो कॉइन है जो हम लॉन्ग टर्म के लिए नहीं देख रहे हैं, लेकिन ज़्यादातर कॉइन्स एक अच्छा रिटर्न आपको दे के जा सकते हैं। उम्मीद करता हूँ हर बार की तरह कंटेंट अच्छा लगा होगा। कंटेंट अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए और हमारी फैमिली का हिस्सा बनना बिल्कुल मत भूलिए। Twitter Telegram को फॉलो कर लीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने उसका लिंक दे दिया है। और साथ के साथ में अगर आपको फाइनेंस से रिलेटेड कुछ नहीं पता तो फाइनेंशियल प्लानिंग चाहते हो या कैसे स्मार्ट इन्वेस्ट करना चाहिए, इन्वेस्टिंग टिप्स चाहते हो, तो हमने एक नया यूट्यूब चैनल बना दिया है BEI Money के नाम से, और उसका जो डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दे दिया है, वहाँ पे आपको कोर्सेज मिलेंगे, टेक्निकल एनालिसिस, फंडामेंटल एनालिसिस या ऐसी नॉलेज वाली वीडियोस मिलेंगी जो एक्चुअली में आपको फाइनेंशियली फ्रीडम की तरफ ले जाएं, फाइनेंशियली फ्री कर सकें। तो उसको भी ज़रूर आप जो है सब्सक्राइब कर लीजिएगा, फॉलो कर लीजिएगा और वो वीडियो ज़रूर जाके देखिए, बहुत एजुकेशनल है और आपका दिमाग खोल सकती है कि आपको कैसे अपने पैसे को जो है यहाँ पर मैनेज करना चाहिए। अभी के लिए विदा लेता हूँ। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपका दोस्त पंकज। Thank you, नमस्कार, धन्यवाद।